सब्सक्राइब करें Tech Mustafa यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक कर कर सभी अपडेट पाएँ हमारे यूट्यूब चैनल की। Hello guys, welcome back to my YouTube channel. और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि दोस्तों अगर आप यूट्यूबर हैं या फिर पर्सनल रीज़न से वीडियो एडिटिंग को सीखना चाह रहे हैं तो यहां पर दोस्तों मैं बिगिनर्स के लिए एक वीडियो लेकर आ गया हूं जिसमें आप स्टार्टिंग से लेके एंड तक जान पाएंगे पूरी वीडियो एडिटिंग का प्रोसेस। यहां पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप कलर चेंज कर सकते हैं, कैसे क्रोमा कटिंग यानी वीएफएक्स ग्रीन स्क्रीन जो होता है दोस्तों वो कर पाएंगे, और यहाँ पर दोस्तों कैसे आप नए नए इफेक्ट लगा पाएंगे, नए नए फिल्टर्स, नए नए ट्रांजेक्शन और नई नई दोस्तों टेक्स्ट एडिटिंग यहाँ पर कर पाएंगे। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक देखिएगा और यहाँ पर मैं आपको श्योरिटी के साथ कह सकता हूँ कि अगर आपने ये वीडियो स्टार्टिंग से एंड तक देख लिया तो आप वीडियो एडिटिंग के मास्टर्स बन जाएंगे। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक देखिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन दबाना मत भूलना, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ मैं अपने यूट्यूब चैनल पर लाता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो गाइस सबसे पहले आपको wondershare Filmora 9 को डाउनलोड कर लेना है और इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो आप इसे वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद आपको इसको क्रैक करना है। अगर आपको क्रैक करना नहीं आ रहा है तो मैंने नीचे अपना टेलीग्राम का लिंक दे दिया है, आप उस पर क्लिक कर कर वहाँ पर वीडियोस मैंने डाल रखी है, आप देख सकते हैं और इसको इंस्टॉल कर सकते हैं और सॉफ्टवेयर को क्रैक कर सकते हैं। तो गाइस जैसे ही आपका सॉफ्टवेयर क्रैक हो जाता है, जैसे ही आप wondershare Filmora 9 को ओपन करते हैं, आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। यहाँ पर सबसे पहले आपको एस्पेक्ट रेशियो देखने को मिल जाता है। यहाँ पर दोस्तों अगर आप YouTube के लिए वीडियो शूट कर रहे हैं तो आपको एस्पेक्ट रेशियो 16:9 पर रखना है। यहाँ पर दोस्तों हम YouTube के लिए ही वीडियो बता रहे हैं, अगर आपको Instagram के लिए करना है तो आप Instagram के लिए कर सकते हैं। अगर आपको मोबाइल का साइज़ रखना है दोस्तों पोर्ट्रेट मोड में तो आप 9:16 सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको इन तीनों में से किसी भी एक पर सिलेक्ट कर लेना है। चलिए यहाँ पर मैं YouTube के लिए वीडियो सिलेक्ट कर रहा हूँ, तो यहाँ पर मैंने 16:9 को सिलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पर नीचे आपको न्यू प्रोजेक्ट का और ओपन प्रोजेक्ट का दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले बात करें न्यू प्रोजेक्ट की, अगर आप कोई नया प्रोजेक्ट, कोई नई वीडियो एडिट करना चाह रहे हैं तो आपको न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर दोस्तों अगर आपने कोई पहले से प्रोजेक्ट बना रखा है तो आप ओपन प्रोजेक्ट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख पाएंगे कि मैंने दो प्रोजेक्ट ऑलरेडी बनाए हुए हैं। मैं यहाँ पर अगर इन प्रोजेक्ट को ओपन करना चाहता हूँ दोबारा से तो सिंपली मैं उस प्रोजेक्ट पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर मैं ओपन कर दूँगा। तो यहाँ पर मेरा जो ये प्रोजेक्ट है वो ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर हम नया प्रोजेक्ट बनाने वाले हैं, तो सबसे पहले आपको न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक कर देना है। अब गाइज़ यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। आपको दोस्तों मैं थोड़ा सा इसके बारे में इंट्रोड्यूस करा देता हूँ। तो गाइस सबसे पहले यहाँ पर आपको एक ऑप्शन बॉक्स दिख रहा है जहाँ पर दोस्तों आपको अपनी वीडियो को इंपोर्ट करना है। सारे फ़ोटो, सारी वीडियोस, ऑडियोज़ जो भी आप इंपोर्ट करेंगे वो यहाँ पर क्लिक करने के बाद ही आप इंपोर्ट कर पाएंगे।
तो गाइज़ यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं सबसे ऊपर आपको मीडिया का एक ऑप्शन दिख रहा है। इस मीडिया में यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखता है सिंपल कलर्स का। तो यहाँ पर अगर आप अपने बैकग्राउंड के लिए सिंपल कलर्स लेना चाह रहे हैं तो यहाँ पर आप कोई भी कलर को सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप वाइट कलर ले सकते हैं, यहाँ पर आप रेड ले सकते हैं, जो भी कलर आप लेना चाहें उसको आप सिलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों बात हो गई सिंपल कलर की, उससे नीचे आपको सिंपल वीडियोस का एक ऑप्शन दिखता है। यहाँ पर अगर आप अपनी वीडियोस को स्टार्ट करने के लिए इस तरह की वीडियो यूज़ करना चाह रहे हैं तो आप यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर ये काउंटडाउन स्टार्ट होता है आपकी वीडियो शुरू होने से पहले। तो यहाँ पर आप इस तरह की वीडियोस को यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ये डाउनलोड का ऑप्शन दिख रहा है, ये वीडियोस डाउनलोड नहीं है तो सिंपली आप इन्हें डाउनलोड पर क्लिक करने के बाद इन सभी वीडियोस को डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा मीडिया जो है वो कवर हो गया है। अब यहाँ बात करते हैं दोस्तों नीचे टाइमलाइन की। ये नीचे टाइमलाइन है जहाँ पर मैंने ये वीडियो को ऐड किया हुआ है। अब दोस्तों बात करें टाइमलाइन की, तो टाइमलाइन में आप अपनी वीडियो एडिट करने के लिए उसमें इंपोर्ट करेंगे। जो भी आपको अपनी वीडियो का सीक्वेंस बनाना है वो यहाँ पर आपको ऐड करनी है, फ़ोटो हो वो फिर वीडियो हो या फिर ऑडियो हो, जो भी आप अपनी वीडियो का एक सीक्वेंस बनाकर उसको एक्सपोर्ट करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपको अपनी टाइमलाइन में उसको ऐड करना होता है। तो यहाँ पर हम टाइमलाइन की बात कर चुके हैं। अब गाइज़ यहाँ पर आप ये ब्लैक स्क्रीन देख रहे हैं, यहाँ पर हम आउटपुट देख पाएंगे। हम यहाँ पर जो टाइमलाइन में जो भी चीज़ को यहाँ पर हम ऐड करेंगे, अब जो यहाँ पर ये वीडियो प्ले होगी वो हम आउटपुट देख पाएंगे अपनी इस स्क्रीन पर। तो यहाँ पर आप सिंपली आउटपुट देख पाएंगे कि आपकी वीडियो एडिट होने के बाद कैसी दिखने वाली है। तो चलिए दोस्तों दूसरे नंबर पर आ जाते हैं ऑडियो पर। अब यहाँ पर आपको कुछ ऑडियोज़ देखने को मिल जाते हैं, लेकिन ये ऑडियो जो है वो कॉपीराइट फ्री नहीं है, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों आपको इसके लिए प्रो वर्जन को ख़रीदना होगा। यहाँ पर आप ये फ्री वर्जन यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको ये सारी जितनी भी ऑडियो हैं वो कॉपीराइट फ्री नहीं है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको इन ऑडियो को अपनी यूट्यूब चैनल के लिए ख़ास तौर से नहीं यूज़ करना है। दूसरे नंबर की बात आती है टाइटल्स की। यहाँ पर आप अपने टाइटल्स को ऐड कर पाएंगे। आप अपना नाम लिखना चाहें, अपने सोशल मीडिया लिंक्स देना चाहें तो यहाँ पर आप इन टाइटल्स की हेल्प से अपने सोशल मीडिया लिंक्स दे सकते हैं या फिर अपना नाम लिख सकते हैं। हम जानेंगे आगे वीडियो में। उसके बाद आप देखेंगे ट्रांजिशन का। यहाँ पर आपकी वीडियोस के डिफरेंट डिफरेंट ट्रांजिशन होते हैं, जैसे कि आपकी वीडियो ऊपर से नीचे निकल कर आई, साइड से लेफ़्ट गई, लेफ़्ट से राइट गई, या फिर आपकी वीडियो बीच में से जूम होती हुई आगे आई। इस तरह के कुछ ट्रांजैक्शन आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगे। इसकी भी हम आगे वीडियो में डिटेल्स में बात करने वाले हैं। इसके बाद आपको एक इफ़ेक्ट का ऑप्शन दिख जाता है। इस इफ़ेक्ट में आपको तरह-तरह के इफ़ेक्ट्स देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों अगर आप ये इफ़ेक्ट अपनी पूरी की पूरी वीडियो में स्टार्टिंग से एंड तक लगा देते हैं तो आपकी पूरी वीडियो का जो कलर है वो एक जैसा हो जाएगा। जैसे कि दोस्तों आपने देखा होगा मूवीज़ में जो मूवीज़ शूट होती हैं उनका कलर स्टार्टिंग से लेके एंड तक सेम एक जैसा ही होता है। तो यहाँ पर वो इफेक्ट का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों ये तो बेसिक सॉफ्टवेयर है, वो तो प्रोफेशनल सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं एडोबी का, एडोबी प्रीमियर प्रो या फिर आफ्टर इफेक्ट। तो यहाँ पर आप कुछ हद तक अपनी पूरी वीडियो में एक जैसा कलर ला सकते हैं। तो यहाँ पर आप इफेक्ट का यूज़ कर सकते हैं। आगे आता है एलिमेंट्स का। यहाँ पर आपको वीडियो में समझाने के लिए या तो आपको तीर का या फिर कर्सर का यूज़ करना होगा। तो यहाँ पर आपको सारे के सारे एलिमेंट जैसे कि आप देख पा रहे हैं सब कर्सर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको माउस का, लाइक का, डाउनलोड बटन, कर्सर, सभी तरह के आपको यहाँ पर एलिमेंट्स मिल जाएंगे। आपको अपनी वीडियो में, यूट्यूब की वीडियोस में अगर आपको कुछ समझाना है, आपको मोबाइल का फ़ोटो लगाना है, आपको यहाँ कर्सर का फ़ोटो लगाना है, लोकेशन का, तो यहाँ पर आप इन सब का यूज़ कर सकते हैं। ये बिल्कुल फ्री हैं, यहाँ पर आप इन्हें आराम से यूज़ कर पाएंगे। यहाँ पर आप देख रहे हैं माउस का, म्यूज़िक का, जो भी आप यहाँ पर इसका यूज़ करेंगे वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। और यहाँ पर आपको अपनी वीडियो को इफेक्टिव बनाने के लिए एलिमेंट्स का यूज़ कर लेना है। और लास्ट ऑप्शन बचता है स्प्लिट स्क्रीन का। आपने देखा होगा यहाँ पर काफ़ी वीडियोस में कि आपकी एक ही स्क्रीन पर तीन से चार वीडियो या फिर दो वीडियोस चल रही होती हैं। ऐसे में आप स्प्लिट का यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप अपनी एक, एक स्क्रीन में अगर आप चाहें दो वीडियो यहाँ पर प्ले हों तो आप इस तरह से यहाँ पर अपनी एक वीडियो प्ले करेंगे और यहाँ पर अपनी दो वीडियो प्ले करेंगे। या फिर आप चाहते हैं कि आपकी तीन वीडियो प्ले हों तो इस तरह से आप इस तरह से यूज़ कर सकते हैं स्प्लिट स्क्रीन का। और यहाँ पर आप वन टू थ्री कितनी भी वीडियोज़ यहाँ पर आप यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज़ यहाँ पर हमें सात ऑप्शन दे रखे हैं, मैंने इन सातों को आपको क्लियरली समझा दिया है। आगे हम इन्हें एक्सप्लेन में जानेंगे कि कैसे इनका यूज़ कर सकते हैं। अब इसके बाद बात करते हैं कुछ टाइमलाइन से ऊपर जो आपको यहाँ पर टूल्स दे रखे हैं इनके बारे में। यहाँ पर आपको ये अंडू का ऑप्शन दिखता है। अगर आप वीडियोस में आगे पहुँच गए हैं और आप सोच रहे हैं कि आपको पीछे जाना है तो आपको सिर्फ कंट्रोल प्लस जेड को एक बार क्लिक करना है, आप एक बार पीछे चले जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल जैसे यहाँ पर मैंने कुछ एक वीडियो को यहाँ पर ये ऐड किया हुआ है और यहाँ पर मैंने एक एलिमेंट को रख लिया है। अब अगर मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर ये मेरा एलिमेंट जो है ये हट जाए, मतलब मैं जो मैंने प्रीवियस इवेंट किया था उस पर पहुँच जाऊँ, तो यहाँ पर मैं कंट्रोल प्लस जेड दबाऊँगा और यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हैं कि आप अपने पुराने वाले इवेंट पर पहुँच गए हैं और यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हैं आप इसका इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। आगे वाला जो आपको ये तीर का निशान दिख रहा है ये रीडो का है। और यहाँ पर अगर आप सोच रहे हैं कि मैंने गलती से पीछे पहुँच गया हूँ, मैं वहीं पर पहुँचना चाह रहा हूँ, तो आप एक बार क्लिक कर देंगे तो आपका जो एक इवेंट था जो आपने पीछे किया है अब आप उस नेक्स्ट इवेंट तक पहुँच सकते हैं।
यहाँ पर अगर आप स्प्लिट करना चाहें किसी वीडियो को या फिर किसी फ़ोटो को, तो आपको सबसे पहले उस पर क्लिक कर कर ये जो आपको कैंची दिख रही है जिसे हम स्प्लिट बोलते हैं, आप इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे ये जो वीडियो थी वो दो पोर्शन में जो है डिवाइड हो गई है। तो यहाँ पर आप इससे किसी भी वीडियो या किसी भी फ़ोटो या फिर किसी भी ऑडियो को स्प्लिट कर पाएंगे। इसके बाद आप एक ऑप्शन देख रहे हैं क्रॉप का। अगर आपको अपनी वीडियो का क्रॉप करना है, अगर आप सोच रहे हैं कि आपको थोड़ा सा पोर्शन लेना है अपनी वीडियो में, तो जैसे ही आप क्रॉप पर क्लिक करते हैं, अब यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा एक नया बार खुल कर आता है। यहाँ पर आपको रेशियो में जाना है और यहाँ पर दोस्तों आपको कस्टम पर क्लिक कर देना है। अगर आप सोच रहे हैं कि मैं खुद एडजस्ट करूँ ये लेफ्ट राइट टॉप बॉटम से, मैं साइड से ड्रैग एंड ड्रॉप करूँ अपने हिसाब से, तो यहाँ पर आप कस्टम पर क्लिक करें। अदरवाइज़ अगर आपको यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड में करना है तो आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं ये मोबाइल की स्क्रीन आ गई है बाय डिफ़ॉल्ट, और यहाँ पर अगर आप कस्टम करना चाहते हैं तो आपको कस्टम पर क्लिक करना है। अब आप अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर पाएंगे। आप ऊपर से नीचे कर सकते हैं, आप लेफ्ट से राइट से कैसे भी कर सकते हैं, आप इसको ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर इतना हमने सीख लिया है। अब नेक्स्ट ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, ये जो है दोस्तों आपको स्पीड को बढ़ाता है और स्पीड को घटाता है। जैसे कि आपने देखा होगा स्लो मोशन वीडियोस जो होती हैं वो इसी से आप कर पाएंगे। आप जैसे ही अपनी वीडियो को सिलेक्ट करेंगे यहाँ पर आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको स्लो का, फास्ट का, नॉर्मल का या फिर फ्रीज फ्रेम। फ्रीज फ्रेम मतलब आपका जो एक फ्रेम है वो थोड़ी देर के लिए फ्रीज हो जाएगा, यानी वो फ़ोटो के फॉर्म में आ जाएगा और थोड़ी देर के बाद वो दोबारा से वीडियो बन जाएगा। तो यहाँ पर आपको स्लो मोशन में अपनी वीडियो को करना है, स्लो पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको काफ़ी ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको ये काफ़ी स्लो हो रहा है। उसके बाद अगर आप ज़्यादा इसे स्लो मोशन में करना चाहते हैं तो आप पॉइंट टू फाइव पर क्लिक करेंगे, और ज़्यादा स्लो मोशन में चाहते हैं तो पॉइंट वन एक्स पर क्लिक करेंगे। ऐसे ही आप जितना नीचे जाते रहेंगे आपकी वीडियो उतनी ही ज़्यादा स्लो मोशन में जाती रहेगी। जैसे ही आप कोई वीडियो स्लो मोशन में करते हैं, अगर आप कोई भी इनमें इफेक्ट में से ज़्यादा वाला इफेक्ट करते हैं तो ध्यान रहे कि आपकी वीडियो उतनी ही बड़ी हो जाएगी, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हैं हमने स्लो करा है पॉइंट फाइव, तो आपकी वीडियो जो है वो थोड़ी सी इंक्रीज़ हुई है, तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। अब यहाँ पर हम इसको नॉर्मल कर देते हैं। अगर आप इस वीडियो को फास्ट मोड में प्ले करना चाह रहे हैं तो आपको वीडियो को सिलेक्ट करना है, आपको दोबारा से यहाँ पर आ जाना है और फास्ट में आपको टू एक्स, फोर एक्स यानी टू डबल आप इसे फास्ट कर पाएंगे, डबल से या चार गुना आप इसे फास्ट कर पाएंगे और नीचे वाला एट गुना आपकी वीडियो जो है फास्ट प्ले होगी। और यहाँ पर ऐसे ही ये इंक्रीज़ होता चला जा रहा है। तो यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है कि अगर आप अपनी वीडियो को स्लो मोशन में कर रहे हैं तो आपकी वीडियो इंक्रीज़ हो जाएगी, आपकी जो वीडियो है वो बढ़ जाएगी, और फास्ट कर रहे हैं तो आपकी वीडियो का जो साइज़ है वो कम हो जाएगा। इसके बाद एक नया ऑप्शन आ जाता है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये है कलर का। यहाँ पर आप अपने कलर को आगे पीछे कर पाएंगे, आप यहाँ पर ब्राइटनेस बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हैं कलर का एक ऑप्शन है और उसके अंदर आपको ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट, यहाँ पर काफ़ी चीज़ें आपको देखने को मिल रही हैं। अगर आपको अपना ब्राइटनेस को इंक्रीज़ करना है तो आप अपनी ब्राइटनेस बढ़ा सकते हैं।
यहाँ पर आप अपने कलर को सेट कर सकते हैं। आपकी कोई वीडियो जिसमें कलर ठीक नहीं आए हैं या फिर उसमें ब्लैकनेस आ रही है तो यहाँ पर आप इसे बढ़ा घटा कर उससे जो है एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको इससे नीचे और भी काफ़ी ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर ये लाइट का ऑप्शन है जहाँ पर आप अपनी सिर्फ लाइट को बढ़ा पाएंगे। यहाँ पर ये शेडो है जहाँ पर आप अपनी शेडो को इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर पाएंगे। यहाँ पर ये वाइटनेस है, सिर्फ वाइटनेस जो पोर्शन है सिर्फ वही यहाँ पर आपका ये बढ़ेगा, बाकी कुछ नहीं बढ़ने वाला है। तो गाइज़ इस तरह से आप यहाँ पर कलर चेंजेस कर सकते हैं। इसके बाद एक और ऑप्शन आता है जिसे हम बोलते हैं ग्रीन स्क्रीन या फिर आप उसे वीएफएक्स या फिर क्रोमा कटिंग भी बोल सकते हैं। यहाँ पर आप इस पर क्लिक करने के बाद अपनी वीडियो के पीछे का जो बैकग्राउंड है उसे चेंज कर पाएंगे, अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर पाएंगे, कोई भी वीडियो का बैकग्राउंड लगा पाएंगे। लेकिन आपकी जो वीडियो है वो ग्रीन स्क्रीन पर जो है शूट होनी चाहिए। आगे वीडियो में दोस्तों मैं आपको डीपली बताने वाला हूँ इस सब के बारे में। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर ये इंट्रोडक्शन था वो कंप्लीट हुआ है। आगे आपको कुछ और ऑप्शन दोस्तों देखने को मिल रहे हैं। अगर आप यहाँ पर ये टाइमलाइन में फिट टू स्क्रीन करना चाह रहे हैं तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो आपकी टाइमलाइन में जितनी भी चीज़ें होंगी वो फिट टू स्क्रीन मतलब पूरी स्क्रीन पर फैल जाएंगी और फिट हो जाएंगी। यहाँ पर अगर आप चाह रहे हैं टाइमलाइन को छोटा या बड़ा करना तो आप इनसे कर सकते हैं। यहाँ पर आपको साउंड का एक ऑप्शन दिख रहा है जहाँ से आप अपनी साउंड को इंक्रीज़ कर पाएंगे और डिक्रीज़ कर पाएंगे। ये मास्टर का आपको ऑप्शन दिख रहा है, अगर आप इसे इंक्रीज़ करते हैं तो आपकी जो साउंड है वो बढ़ जाएगी और इसे आप डिक्रीज़ करेंगे तो आपकी जो साउंड है वो कम हो जाएगी। तो गाइज़ यहाँ पर इतना हो गया है। इसके बाद आपको एक ऑडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन दिख जाता है जो कि आप देख पाएंगे ये है। यहाँ पर आप अपनी इस वीडियो में जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे आप अपने जो बोलेंगे वो रिकॉर्डिंग यहाँ से ये स्टार्ट हो जाएगी और नीचे आप टाइमलाइन में देख पाएंगे कि ये इस तरह से आपकी वीडियो में अपनी आवाज़ यहाँ पर आप अपनी इंपोर्ट कर पाएंगे। तो गाइज़ इतना काम हमारा हो गया है। यहाँ पर आपको जैसे कि आप देख पा रहे हैं रेंडर प्रीव्यू का एक ऑप्शन दिख रहा है। अब जैसे कि आप ये देख रहे हैं यहाँ पर ये रेड पोर्शन आ गया है। अब यहाँ पर आपकी वीडियो जैसे ही आप प्ले करते हैं तो ये अच्छे से प्ले नहीं होगी। तो यहाँ पर आप एक बार इस पर क्लिक कर देंगे, ये आपके जितने भी फ्रेम्स हैं वो काउंट करेगा और उनको जो है रेड से जो है आपको दोस्तों ये ब्लू में कन्वर्ट कर देगा। और यहाँ पर अब, अब आप इसे आराम से प्ले कर पाएंगे, बहुत स्मूथली अब ये प्ले हो जाएगी। इतना काम दोस्तों आपने देख लिया है। अब यहाँ पर आप इसे एक बार क्लिक करेंगे तो ये फुल स्क्रीन हो जाएगा और यहाँ पर दोबारा से आप इसे छोटा कर पाएंगे। यहाँ पर ये वीडियो की साउंड है जो आप यहाँ पर आउटपुट आ रहा है उसमें जो साउंड है उसको आप यहाँ पर घटा बढ़ा पाएंगे। ये सिर्फ आपके सुनने के लिए है, ये कोई वीडियो में इफेक्ट नहीं होने वाला है। अगर आप चाह रहे हैं कि आप थोड़ी सी लो आवाज़ में अपनी वीडियो को सुनना चाह रहे हैं तो यहाँ पर आप आवाज़ को लो कर सकते हैं, लेकिन वीडियो में जो आवाज़ है वो उतनी ही रहेगी, इस बात का खास ध्यान रखें।
और यहाँ पर आप दोस्तों एक ऑप्शन दिख रहा है ये कैमरे टाइप का, आप इस पर क्लिक करने के बाद जो ये स्क्रीन है इसका फ़ोटो क्लिक कर पाएंगे। तो यहाँ पर ये फ़ोटो आपका आ गया है जैसे कि आप देख पा रहे हैं। और यहाँ पर ये लास्ट ऑप्शन बचता है प्रीव्यू क्वालिटी का। यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले ऑप्शन मिलता है चेंज प्रोजेक्ट एस्पेक्ट रेशियो। ये मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था और यहाँ पर भी आप इसे चेंज कर पाएंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ एस्पेक्ट रेशियो पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आप चेंज कर पाएंगे अपना ये एस्पेक्ट रेशियो। तो यहाँ पर गाइज ये तो आपको पता ही है। गाइज यहाँ पर आपको एक ऑप्शन और मिलता है प्लेबैक क्वालिटी। यहाँ पर आप अपनी क्वालिटी को फुल में जैसे ही करते हैं तो आपका जो ये आउटपुट स्क्रीन है वो फुल एचडी में शो होगा। और यहाँ पर अगर आप इसे नीचे वाले पर क्लिक कर देंगे तो ये क्वालिटी जो है वो कम हो जाएगी। इससे नीचे है जूम लेवल, मतलब आपकी जो ये स्क्रीन आ रही है उसे आप छोटा बड़ा कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। अगर आपको जूम कर कर कुछ देखना है तो आप इसे काफ़ी जूम कर पाएंगे। यहाँ पर जहाँ भी आप जाना चाह रहे हैं वहाँ पर आप पहुँच पाएंगे। तो इसको आपको जो है फिट टू स्क्रीन पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन आ रहा है शो सेफ जोन्स। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं अब यहाँ पर आप मूवी क्रिएट कर पाएंगे। यहाँ पर आपको ये सेफ जोन्स जो हैं वो शो हो गए हैं। इसके अंदर अंदर ही आपको अपनी वीडियो एडिट करनी है, अदरवाइज़ यहाँ पर आपकी वीडियो का कुछ पोर्शन कट भी सकता है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर हम इसको जो है हटा देते हैं। चलिए गाइस शुरू करते हैं आज का बेसिक tutorial. समझाएंगे आपको कि कैसे वीडियो एडिट कर पाएंगे, कैसे आप उसमें इफेक्ट डाल पाएंगे, कैसे ट्रांजैक्शन लगा पाएंगे, कैसे टाइटल ऐड कर पाएंगे। यहाँ पर आप अपनी स्क्रीन को स्प्लिट कर पाएंगे, अपनी वीडियो को स्लो मोशन में या फिर ग्रीन स्क्रीन अप्लाई करने के बाद अपने वीडियो का बैकग्राउंड चेंज कर पाएंगे। जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों स्टार्टिंग से। चलिए गाइज स्टार्ट करते हैं wondershare Filmora 9 का बेसिक tutorial. अभी तक मैंने आपको इसका एक इंट्रोडक्शन दे दिया है। यहाँ पर हम डीपली बात करेंगे कि कौन सा काम कैसे होता है। और यहाँ पर दोस्तों मैं एक चीज़ आपको बताना भूल गया था कि अगर आपने अपना पूरा टाइमलाइन यहाँ पर आपने अपनी सारी वीडियो को लगा दिया है, पूरी वीडियो को आपने यहाँ फाइनल जो है एडिट कर दिया है, अब इसको आप एक्सपोर्ट कैसे कर पाएंगे, यानी फाइनल वीडियो को आप कैसे सेव कर पाएंगे, उसके लिए आपको सिंपली यहाँ एक्सपोर्ट का ऑप्शन दिख रहा है, आप इस पर क्लिक करेंगे। आगे यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं, बताऊंगा आपको मैं आज की इस वीडियो में। चलिए दोस्तों बिल्कुल स्टार्टिंग से जान लेते हैं। गाइस अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आपका जो वीडियो एडिटिंग का जो नज़रिया है वो बदल जाएगा और यहाँ पर दोस्तों आप अपने यूट्यूब के लिए बहुत अच्छी वीडियोस को एडिट कर पाएंगे। सबसे पहले आपको इंपोर्ट पर क्लिक करने के बाद अपनी वीडियो को सिंपली इंपोर्ट कर लेना है। तो चलिए यहाँ पर मैंने अपनी वीडियो को इंपोर्ट कर लिया है। अब इंपोर्ट करने के बाद कैसे आप स्टार्टिंग से एंड तक अपनी वीडियो को एडिट करेंगे, अब यहाँ पर दोस्तों डिपेंड करता है कि आपको अपनी वीडियो में क्या-क्या करना है। सबसे पहले आपको अपनी वीडियो को टाइमलाइन में लाकर ऐड कर लेना है। ऐड करने के लिए मैंने आपको पहले बताया हुआ है कि कैसे आप अपनी वीडियो को ऐड कर पाएंगे। अब गाइस जैसे ही आप अपनी वीडियो को ऐड करते हैं आपको यहाँ रेड लाइन आपको देखने को मिल जाएगी। अब इस रेड लाइन को हटाने के लिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखता है रेंडर प्रीव्यू।
यहाँ पर सिंपली आपको एंटर पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं अब ये जो आपकी रेड लाइन है यहाँ पर ये हटना स्टार्ट हो गई है। अब गाइज यहाँ पर बात ये आती है कि ये रेड लाइन करती क्या है। दोस्तों यहाँ पर अपनी वीडियो को जैसे ही आप प्ले कर देंगे तो यहाँ पर आपकी वीडियो स्मूथ नहीं चलेगी, यहाँ पर आपकी वीडियो थोड़ा हैंग होकर चलेगी। अब जैसे ही ये रेंडरिंग ख़त्म हो जाती है और आपकी जो रेड लाइन है वो यह है यहाँ पर आपको ब्लू में कन्वर्ट हो जाती है। अब जैसे ही आप अपनी वीडियो को प्ले करेंगे तो यहाँ पर आपकी वीडियो बिल्कुल स्मूथली चल पाएगी। सबसे पहले आपको यहाँ पर दोस्तों अपनी वीडियो को स्मूथ चलाने के लिए यहाँ पर आपको इसको रेंडर कर लेना है सिंपली एंटर मारने के बाद। अब गाइस बिल्कुल स्टार्टिंग से समझ लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख रहा है ऑडियो का, यहाँ पर आपको इन ऑडियो को यूज़ नहीं करना है, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। तो आपको अपनी वीडियो में अगर आपको इसको ऑडियो देनी है तो सिंपली आप यहाँ माइक पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको अपने एयरफोन को लैपटॉप से कनेक्ट कर लेना है और जैसे ही यहाँ पर आपको म्यूट से हटा देना है। और गाइज़ यहाँ पर जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे अब ये काउंटिंग स्टार्ट होगी और वन होने के बाद ज़ीरो होने के बाद अब ये स्टार्ट हो गया है। अब जैसे ही आप यहाँ बोलेंगे वो आपकी इस वॉइस में वॉइस ओवर हो जाएगा और आपकी जो ये वॉइस है वो इस वीडियो में आ जाएगी। अगर आप चाहें तो अपनी ओरिजिनल वॉइस को जो है आप उसे म्यूट कर सकते हैं। तो गाइज़ यहाँ पर आप इस तरह से अपनी ऑडियो को ले सकते हैं। अगर आपको इसको म्यूट करना है तो सिंपल राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ एक म्यूट का ऑप्शन दिख रहा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब आपकी जो ये ओरिजिनल आवाज़ है वो म्यूट हो गई है और आपने एक्सटर्नल आवाज़ यहाँ से अपनी ऐड कर दी है। तो गाइज़ इतना आपने समझ ही लिया होगा कि कैसे आप अपनी वॉइस को जो है वो ऐड कर पाएंगे और अपनी ओरिजिनल वॉइस को म्यूट कैसे कर पाएंगे। अब दोस्तों बात आती है सिंपल टाइटल्स की कि आप अपने टाइटल्स को कैसे ऐड कर पाएंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पर आपको अपने सोशल मीडिया साइट्स के लिंक देने हैं तो यहाँ पर आप वो लिंक कैसे जो है दे सकते हैं। तो सिंपली दोस्तों सबसे पहले आपको इंपोर्ट पर क्लिक करना है और आपको अपने सोशल मीडिया साइट्स के जो जो आपको फ़ोटोज़ हैं, जो पीएनजी फाइल है, आपको उनको डाउनलोड कर लेना है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मैंने चार फ़ोटोज़ को डाउनलोड किया हुआ है। अब मैंने सिंपली इनको इम्पोर्ट कर दिया है। अब यहाँ पर गाइस सबसे पहले आपको एक फ़ोटो को उठाना है और लेयर पर लाकर रख देना है। अब गाइस जैसे ही आप इस लेयर पर आकर एक बार क्लिक करेंगे आपको यहाँ ये फ़ोटो देखने को मिल जाएगा। गाइस आगे मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये ग्रीन स्क्रीन यानी आप इसका बैकग्राउंड कैसे चेंज कर पाएंगे, बताऊंगा। वीडियो को देखिएगा स्टार्टिंग से एंड तक। अभी मैं आपको बता रहा हूँ कि कैसे आप सोशल मीडिया साइट के लिंक लगा सकते हैं। तो आपको सिंपली एक बार इस पर क्लिक कर देना है। अब ये देखेंगे आप ये बॉक्स बना हुआ आ गया है, आपको इस बॉक्स को सिंपली छोटा कर लेना है और यहाँ पर आपको इस तरह से इसको लाकर ड्रैग एंड ड्रॉप कर कर जहाँ भी आप एडजस्ट करना चाहें वहाँ पर आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो गाइज़ यहाँ पर हमारा ये जो है एडजस्ट हो गया है। अब सिंपली दोस्तों आपको ऐसे ही ऊपर वाले को इसके ऊपर लेयर पर लाकर रख देना है। तो गाइज़ यहाँ पर अब आपको इसको जो है आपको छोटा कर लेना है इसके बराबर बिल्कुल। और जैसे कि आप देख रहे हैं ये इतना छोटा हो गया है। अब सिंपली आपको इनको नेक्स्ट नेक्स्ट आपको यहाँ पर रखते चले जाना है।
यहाँ पर आपको अब ट्विटर का ऐड कर लेना है। गाइज यहाँ पर आपको इसको छोटा कर लेना है काफ़ी, आपको जैसे कि आप देख पा रहे हैं आपको सिंपली यहाँ पर लाकर रख देना है इसको। और आपका एक और बचा है यूट्यूब वाला, आपको इसको भी छोटा कर लेना है। तो गाइज़ यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने जो है इसको छोटा कर लिया है। अब यहाँ पर गाइज़ अब ये कैसे वर्क करेगा यहाँ पर आप जान लेते हैं। सबसे पहले जैसे ही आपकी वीडियो प्ले होगी यहाँ पर ये ऐसे कर कर आपका फेसबुक निकल कर आएगा और यहाँ पर दोस्तों आपका टेक्स्ट आएगा। टेक्स्ट कैसे ऐड करेंगे वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो इस तरह से आपके सोशल मीडिया साइट के लिंक आते रहेंगे। तो गाइज़ यहाँ पर आपको टाइटल्स को ऐड करने के लिए टाइटल्स पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको बहुत सारे टाइटल्स देखने को मिल जाएंगे। सिंपली आपको किसी भी एक टाइटल को ऐड कर लेना है। चलिए यहाँ पर इसको ऐड कर लेते हैं। आपको सिंपल ड्रैग एंड ड्रॉप करना है और इसको आपको फैला देना है एक एक फ़ोटोज़ के ऊपर। तो यहाँ पर सिंपली आपको सबसे पहले ये काम कर लेना है। तो गाइज़ यहाँ पर ये अब जो आपका टेक्स्ट है वो आपके फ़ोटो में सेट हो गया है, मतलब जितना आपका फ़ोटो आएगा उतना ही आपका टेक्स्ट आएगा, फिर टेक्स्ट चला जाएगा, फिर नया फ़ोटो और नया टेक्स्ट आ जाएगा। तो गाइज़ सबसे पहले आपको अपने टेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब आप ये देख पाएंगे यहाँ टेक्स्ट आ गया है। सिंपल आप इस पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपको अपना यूज़र नेम डाल देना है। चाहे तो आप यहाँ से भी एडिटिंग कर सकते हैं और यहाँ से भी एडिटिंग कर सकते हैं। तो गाइज़ सबसे पहले हम इसको हटाएंगे, तो ये ऊपर वाले पोर्शन को हम हटा देते हैं और यहाँ पर आपको अपना नाम को जो है दोस्तों लिख देना है। तो यहाँ पर मैं अपना यूज़र नेम लिख रहा हूँ। तो गाइज़ यहाँ पर आपको अपना यूज़र नेम लिखने के बाद यहाँ पर आपको एडवांस में चले जाना है। यहाँ पर आप जैसे ही एडवांस पर क्लिक करते हैं, अब यहाँ पर आप एडवांस लेवल की एडिटिंग कर पाएंगे। सबसे पहले यहाँ पर आप इस पर क्लिक करने के बाद अपना साइज़ इंक्रीज़ कर सकते हैं या फिर डिक्रीज़ कर सकते हैं। तो गाइज़ यहाँ पर आपको सबसे पहले अपने साइज़ को अपने अकॉर्डिंग जो है रख लेना है। उसके बाद आपको इसको इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर लेना है। तो चलिए गाइज़ यहाँ पर ये सेट हो गया है हमारा 32। उसके बाद आपको यहाँ पर एनिमेशन का ऑप्शन दिखता है, आपको सिंपली उस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको टाइपराइटर दिखता है, जैसे कि आप देख रहे हैं कुछ इस तरह से आपका टेक्स्ट निकल कर आएगा। तो गाइज़ आपको इस पर डबल क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप डबल क्लिक करते हैं कुछ आपको इस तरह से एक इफेक्ट देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप प्ले करेंगे तो आपका सबसे पहले टेक्स्ट लिखा जा रहा है और उसके बाद वो वापस जो है चला जा रहा है। तो आपको यहाँ पर ऐसा नहीं करना है, बस सिंपली आपको जो है अपने टेक्स्ट को पहले वाले को जो है ऐसे ही रहने देना है और लास्ट में इसको जो है फुल कर देना है। तो गाइज़ अगर आप चाहें तो आप इसे ऐसे भी रहने सकते हैं। सबसे पहले आपका टेक्स्ट निकल कर आएगा और फिर वो वापस चला जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों मुझे सिंपली इस तरह से करना है कि बस टेक्स्ट निकल कर आए और उसके बाद वो जाए नहीं। तो ऐसे दोस्तों यहाँ पर आपको इसको सिंपली ऐड कर लेना है। अब यहाँ पर जैसे ही आप ऐड करते हैं सिंपली आपका जो सोशल मीडिया लिंक है वो ऐड हो गया है। यहाँ पर दोस्तों अब आपको दूसरे वाले को इसी तरह से ऐड करना है। सिंपली आपको सबसे पहले टेक्स्ट पर क्लिक करना है, फिर आपको यहाँ टेक्स्ट पर लाकर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर डबल क्लिक करेंगे अब यहाँ पर आपको अपनी टेक्स्ट की एडिटिंग करनी है। यहाँ पर आपको अपना यूज़र नेम लिख देना है।
यूज़र नेम लिखने के बाद आप यहाँ एडवांस में जाएंगे और एडवांस लेवल की यहाँ पर आप एडिटिंग कर पाएंगे। यहाँ पर अगर आप चाहें तो एक और टेक्स्ट को एडिट कर सकते हैं। प्लस पर क्लिक करने के बाद जैसे कि आप देख रहे हैं ये भी हमारे पास आ गया है और ये भी आ गया है। तो फिलहाल इसको डिलीट कर देते हैं। तो चलिए गाइज़ यहाँ पर आप फ़ोटो को भी ऐड कर पाएंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं इस पर आप क्लिक करने के बाद अपने किसी भी फ़ोटो को यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर सिंपली अगर आप फ़ोटो भी ऐड करना चाहें तो वो भी फ़िलहाल आप ऐड कर सकते हैं। फ़ोटो को छोटा बड़ा भी कर सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर फ़िलहाल अभी हम ये नहीं करने वाले हैं। फ़िलहाल यहाँ पर हम टेक्स्ट की बात कर रहे हैं। टेक्स्ट यहाँ पर आप हम एडिट करने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर इसको 32 कर देना है। 32 करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपको इसको ओके कर देना है और यहाँ पर आपको इसको एडजस्ट कर देना है अपने सोशल मीडिया के जस्ट आगे। आपको इस पर डबल क्लिक करना है। यहाँ पर आपको एनिमेशन दिख रहा है, टाइपराइटर पर क्लिक कर देना है। यहाँ से आपको इसको आगे कर देना है। अब आप एक बार देख पाएंगे प्ले करने के बाद कि किस तरह से आपका ये हो रहा है। तो गाइज़ इस तरह से आप अपने सोशल मीडिया साइट्स के लिंक लगा सकते हैं। फ़िलहाल मैंने आपको दो लिंक लगाकर दिखा दिए हैं। आने आगे वाले मैं यहाँ पर लिंक नहीं लगाने वाला हूँ क्योंकि काफ़ी लंबा tutorial दोस्तों ये होने वाला है। तो मैं आपको यहाँ पर कोशिश करूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक कवर करूँ और यहाँ पर आपको कम टाइम में ज़्यादा चीज़ें सिखाने की कोशिश करूँ। तो गाइज़ यहाँ पर एक बार हम आपको वीडियो प्ले कर कर दिखा देते हैं कि कुछ इस तरह से आपके सोशल मीडिया साइट्स के लिंक लग गए हैं। तो आप इस तरह से अपने सोशल मीडिया साइट के लिंक लगा सकते हैं। तो गाइज़ यहाँ पर सिंपली अगर आपने कोई चीज़ एक्सप्लेन करी है और उसके बाद आपको उसकी वीडियो को यहाँ पर लगाना है तो सिंपली आपको राइट क्लिक करके इंपोर्ट करना है और यहाँ पर आपको अपनी वीडियो को इंपोर्ट कर देना है और उस वीडियो को दोस्तों आपको यहाँ टाइमलाइन में लाकर ऐड कर देना है। जैसे ही आप वीडियो प्ले करते हैं तो यहाँ पर डायरेक्टली आपकी वीडियो प्ले होकर आ जाती है। अगर आप सोच रहे हैं कि कोई ट्रांजैक्शन लगे, मतलब कुछ नया नया यहाँ पर आपको कुछ मूवमेंट दिखाई दे, उसके बाद आपकी ये वीडियो शो हो, तो आपको ट्रांजैक्शन में चले जाना है। यहाँ पर हमने टाइटल कवर कर लिया है, ऑडियो भी कवर कर लिया है। अब आते हैं ट्रांजिशन पर। अब यहाँ पर दोस्तों आपको काफ़ी ट्रांजिशन देखने को मिल रहे हैं। डबल क्लिक करने के बाद आप इफेक्ट देख पाएंगे कि आपकी जो ये वाली वीडियो है, ये वाली अब वो किस तरह से आने वाली है। आप इस पर डबल क्लिक करके जो भी आप इफेक्ट लगाना चाहें वो आप इफेक्ट इस पर लगा सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारे आपको ट्रांजैक्शन देखने को मिल रहे हैं। तो इस तरह से आप जो भी आपको अच्छा लगे आप एक बार चेक कर लीजिए कि किस तरह से आप अपने ट्रांजैक्शन को अप्लाई करना चाह रहे हैं। तो गाइज़ यहाँ पर आपको ये इरेज वाला जो है मैं आपको अप्लाई कर कर दिखा देता हूँ। आपको सिंपली इसे उठाना है और उठाकर आप देख रहे हैं सबसे पहले कि ये वीडियो के स्टार्टिंग में लग रहा है और दोनों वीडियो के बीच में, हमेशा आपको दोनों वीडियो के बीच में ही लगाना है, वो प्रॉपर वर्क करता है और काफ़ी अच्छा आपको यहाँ पर रिजल्ट देखने को मिलता है। गाइज़ यहाँ पर अगर आप एक बार प्ले कर कर देखेंगे तो आपको जो है इफेक्ट देखने को मिल जाएगा।
अब आप सोच रहे हैं कि ये जो है थोड़ा लेट हो रहा है, यहाँ पर आप चाह रहे हैं कि थोड़ा सा जल्दी हो जाए, तो आपको इसको कम कर देना है। अब आप एक बार प्ले कर कर देखेंगे तो ये काफ़ी जो है जल्दी हो जाएगा। अब बात करते हैं इफ़ेक्ट की। तो गाइज़ यहाँ पर आपको इफ़ेक्ट के अंदर काफ़ी सारे इफ़ेक्ट्स देखने को मिल जाते हैं। इस तरह से आप अपने इफ़ेक्ट को यूज़ कर सकते हैं अपनी पूरी वीडियो में लगाने के लिए। और अगर आप सोच रहे हैं कि कोई पोर्शन आपको जहाँ है ब्लर करना है सिंपली, तो आपको सिर्फ क्या करना है, आपको जो है पहले उस पोर्शन को सिलेक्ट कर लेना है कि किस पोर्शन को आप ब्लर करना चाह रहे हैं। तो गाइज़ यहाँ पर मैंने इस पोर्शन को कट किया यहाँ से यहाँ तक, और मैं इस पोर्शन को ब्लर करना चाह रहा हूँ। तो सिंपली मैं इफेक्ट में जाकर यहाँ पर सर्च पे क्लिक करके लिखूँगा ब्लर, और यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और आपको स्क्वायर ब्लर का एक ऑप्शन दिख रहा है, आपको इसको पकड़कर सीधा ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेना है अपनी इस वीडियो के ऊपर और उसको एडजस्ट कर लेना है जितना आप फैलाना चाह रहे हैं। तो गाइज़ यहाँ पर अब आप देख पाएंगे कि आपका ये जो वीडियो है वो ब्लर हो गया है। अब आप इस पर डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये और ज़्यादा ब्लर भी हो सकता है, जितना आप करना चाहें दोस्तों यहाँ पर आप इस तरह से अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों अब आप ये इसको ब्लर कर पाएंगे। अगर आप सोच रहे हैं कि आपने कोई आईडी पासवर्ड डाला है या फिर आपने ईमेल आईडी अपनी डाली है तो आप इस तरह से उसको ब्लर कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको प्ले करके एक बार दिखा देते हैं कि सबसे पहले आपकी सिंपल वीडियो है, उसके बाद वीडियो आपकी ब्लर हो गई है और दोबारा से जो वीडियो आपकी यहाँ पर निकल कर आएगी वो दोबारा से दोस्तों ब्लर से वो दोबारा से सही हो गई है। तो इस तरह से आप अपनी वीडियो को ब्लर कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों बहुत सारे इफेक्ट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर कुछ इंस्टा के इफेक्ट भी आपको देखने को मिल रहे हैं। जैसे ही आप इंस्टाग्राम लैग पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर जो इंस्टाग्राम के इफेक्ट्स हैं वो सारे के सारे इफेक्ट्स आपको यहाँ देखने को मिल रहे हैं। आप अपनी वीडियो की क्वालिटी इंप्रूव करने के लिए भी इस तरह से इफेक्ट का यूज़ कर सकते हैं। ये टोटली आपकी वीडियो का जो कलर है वो चेंज कर देंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर मैं आपको एक दो इफेक्ट आपको अप्लाई कर कर दिखा देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं ये इस तरह से आपके जो कलर हैं वो किस तरह से इनने चेंज कर दिया है टोटली। तो ये दोस्तों इस तरह से आपने इफ़ेक्ट को यूज़ कर सकते हैं अपनी वीडियो में। इतना हो गया है दोस्तों, यहाँ पर हमने आपको बता दिया है सबसे पहले ऑडियो, फिर टाइटल, फिर ट्रांजिशन भी कंप्लीट हो गया है और इफेक्ट का भी दोस्तों पोर्शन कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ पर आपको एलिमेंट के बारे में बता रहे हैं। एलिमेंट में दोस्तों आपको बहुत सारे एलिमेंट्स मतलब फ़ोटोज़ कुछ देखने को मिल जाते हैं। ये पीएनजी फाइल्स हैं और इनको यूज़ कर सकते हैं आप अपनी वीडियोस में किसी भी चीज़ को समझाने के लिए। फॉर एग्जांपल यहाँ पर आपको अपने यूज़र नेम को दिखाना है कि ये मेरा यूज़र नेम है, तो यहाँ पर सिंपली आपको इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेना है। अब गाइज़ आप इस पर क्लिक करेंगे एक बार तो ये आपका जो कर्सर है दोस्तों वो शो हो जाएगा, आपको इस पर डबल क्लिक कर देना है। अब आपका ये कर्सर जो है वो उसका जो पोर्शन है दोस्तों वो सिलेक्ट हो गया है। अब यहाँ से आप इसको एडजस्ट कर पाएंगे, छोटा बड़ा कर पाएंगे। तो सिंपली आपको यहाँ पर इस तरह से इसको लगा देना है कि ये मेरा यूज़र नेम है। अगर आप इसे रोटेट करना चाहें तो इस तरह से इसको रोटेट भी कर सकते हैं। यहाँ पर ये ब्लैक कलर का भी ले सकते हैं, वाइट कलर का भी आपको देखने को मिल जाएगा। और अगर आप इस पर चाह रहे हैं कि इस पर मैं ट्रांजिशन लगाऊं तो यहाँ पर भी आप ट्रांजिशन लगा सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको जैसे कि आप देख रहे हैं बहुत सारे ट्रांजिशन हैं, आप इस पर लाकर एक बार इस पर क्लिक कर दीजिए और ये ट्रांजिशन आपका अप्लाई हो गया है और इसको आप एक बार प्ले कर कर देख सकते हैं। वीडियो थोड़ी स्मूथ नहीं चल रही है तो यहाँ पर मैं एंटर क्लिक करने के बाद अपनी वीडियो को स्मूथ चला पाऊँगा। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने एंटर कर दिया है और यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हैं ये रेड जो लाइंस हैं वो सही हो रही हैं और आपकी वीडियो जो है वो स्मूथ चलने वाली है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको बीच-बीच में अपनी वीडियो की क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए आपको इसको क्लिक कर देना है और यहाँ पर जो आपकी ये रेंडिंग है दोस्तों वो सही से होने के बाद आपकी जो वीडियो है वो सही चल पाएगी। ऐसे में आप डीपली देख पाएंगे कि आपकी वीडियो में कोई गलती तो नहीं हो गई है या फिर आपने कोई प्रॉब्लम तो नहीं क्रिएट कर दी है। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर आपको हमेशा इस बात का ध्यान रखना है क्योंकि जब भी आपकी वीडियो स्मूथली नहीं चलती है तो आपको पता नहीं लग पाता है कि आपकी वीडियो कैसी होने वाली है। तो गाइज़ यहाँ पर मैं आपको अब एक बार प्ले कर कर दिखा देता हूँ। तो जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर जो हमारा तीर है वो इसी तरह से निकल कर आया है जैसे कि आपने इफेक्ट में देखा है, या फिर आपको नीचे और बहुत सारे इफेक्ट्स देखने को मिल रहे हैं। आप कोई भी इफेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको किसी इफेक्ट को डिलीट करना है तो आपको उस इफेक्ट पर क्लिक करके डिलीट बटन दबा देना है। यहाँ पर आपका इफेक्ट जो है वो डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों अब आपको एक बार ये वाला इफेक्ट अप्लाई कर कर दिखा देते हैं। सिंपली पहले एंटर क्लिक करते हैं। यहाँ पर आपकी जो वीडियो है वो रेंडिंग होगी, यानी जो रेड लाइन है वो सही हो जाएगी और उसके बाद दोस्तों आप अपनी वीडियो में बहुत अच्छी स्मूथली आप वीडियो प्ले कर पाएंगे। तो चलिए यहाँ पर हमारी जो रेंडिंग है वो कंप्लीट हो गई है। अब हम आपको एक बार इसको प्ले कर कर दिखा देते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप ये इफेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आप ये ट्रांजिशन लगा सकते हैं, किसी भी दोस्तों एलिमेंट्स पर, किसी फ़ोटो पर ये ट्रांजिशन लगा सकते हैं। आप यहाँ पर दोस्तों किसी फ़ोटो पर भी ट्रांजिशन लगा सकते हैं इस तरह से। तो यहाँ पर सिंपली आपको इस तरह से कर लेना है। अब गाइस बात करते हैं एलिमेंट की। तो यहाँ पर मैंने आपको बता दिया कि आप इस तरह से अपने किसी भी एलिमेंट को यूज़ कर सकते हैं। आप चाहे ब्लैक ले लें, आप चाहे वाइट ले लें, आप इस तरह से अपनी वीडियो में एक्सप्लेन करने के लिए किसी भी चीज़ को या फिर किसी भी छोटी चीज़ को आपको शो करने के लिए, उसे मार्क करने के लिए आप इस तरह से इसका यूज़ कर सकते हैं। तो इतना दोस्तों यहाँ पर काम हो गया है हमारा। अब यहाँ पर आपको स्प्लिट स्क्रीन का एक ऑप्शन और दिखता है दोस्तों, इसको मैं आपको और बता देता हूँ। तो यहाँ पर आपको स्प्लिट स्क्रीन में दोस्तों क्या करना होता है, सिंपली सबसे पहले आपको इस पर एक बार क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं आप देख पाएंगे कि यहाँ पर आपकी जो है वीडियो तीन पोर्शन में चलेगी, मतलब तीन पार्ट में चलेगी। तो जिसको भी आपको सिलेक्ट करना हो आपको सिंपली पहले उसको ले लेना है कि मुझे यहाँ पर अपनी इस वीडियो में चार वीडियो चलानी है, फिर तीन वीडियो चलानी है या फिर छः वीडियो चलानी है। तो सिंपली दोस्तों आपको सबसे पहले उसको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर मुझे दो वीडियो को प्ले करना है तो मैंने पकड़कर इसको यहाँ पर अपनी टाइमलाइन में ऐड कर दिया है। तो गाइज़ यहाँ पर ये आपकी जो स्प्लिट स्क्रीन है वो ऐड हो गई है। अब सिंपली आपको यहाँ कर्सर को ला के क्लिक कर देना है। अब आपको एक बार इस पर लाकर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इस पर डबल क्लिक करेंगे यहाँ पर आपका जो ये इंपोर्ट मीडिया है ये ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आप चाहें तो इस वीडियो को यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप कर कर छोड़ सकते हैं। तो यहाँ पर आपकी ये वीडियो प्ले होने वाली है। यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे ये इस तरह से आपकी वीडियो छोटी भी हो जाएगी और फुल स्क्रीन पे भी चलेगी। तो इस बात को आपको ख़ास ध्यान रखना है कि आप अपनी वीडियो को ऐसे एडजस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप अपनी वीडियो को सिलेक्ट कर कर रख लें। उसके बाद आपको दोबारा दूसरी वाली स्क्रीन पर डबल क्लिक करना है। यहाँ पर आप इस वाली वीडियो को चलाना चाह रहे हैं तो ड्रैग एंड ड्रॉप करके सिंपल छोड़ दें और यहाँ पर आप अपनी वीडियो को एडजस्ट कर लें। आप चाहें तो इस पर एक बार डबल क्लिक करने के बाद अपनी इस वीडियो को दोस्तों छोटा और बड़ा भी कर सकते हैं। तो आपको इस तरह का ध्यान रखना है। अगर आप चाहें तो अपनी वीडियो को सेट कर दें। आपको थोड़ा सा राइट से दिखाना है, लेफ़्ट से दिखाना है, जहाँ से भी आपको दिखाना है आपको सिंपली इस तरह से आपको उसको एडजस्ट कर लेना है। अब गाइज़ यहाँ पर आपकी वीडियो मैं प्ले कर कर दिखा देता हूँ। एक बार मैं आपको यहाँ पर एंटर मारने के बाद इसकी रेंडरिंग कर लेता हूँ ताकि वीडियो हमारी बहुत स्मूथ चल पाए। तो गाइज़ आपकी वीडियो स्मूथली हो गई है। अब आपको एक बार मैं प्ले कर कर दिखा देता हूं कि इस तरह से आप स्प्लिट स्क्रीन का यूज़ करने के बाद अगर आपको कुछ कंपेयर करना है या फिर आपको किसी प्रोडक्ट के बारे में बताना है तो यहाँ पर आप अपनी एक्सप्लेनेशन दे सकते हैं और साइड में आप उसको बता सकते हैं कि ये वो चीज़ है या फिर जो भी आप दिखाना चाहें आप यहाँ साइड में उसे दिखा सकते हैं। इतना ही नहीं, यहाँ पर आप तीन स्क्रीन, चार स्क्रीन, जितनी स्क्रीन करना चाहें छः यहाँ पर आप कर सकते हैं। तो गाइज़ इतना काम कर सकते हैं यहाँ वंडरशेयर में। तो यहाँ पर दोस्तों इतना करने के बाद अब मैं आपको मेन चीज़ बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपनी वीडियो का बैकग्राउंड चेंज कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपनी वीडियो में आ जाना है। यहाँ पर मेरी ये वीडियो है और आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपकी वीडियो जो है वो ग्रीन स्क्रीन पर शूट हुई हो। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने ग्रीन स्क्रीन पर अपनी वीडियो को शूट किया है कुछ इस तरह से, जैसे मैं आपको एक बार प्ले कर कर दिखा रहा हूँ। तो आपको अपनी वीडियो को ऐसे शूट कर लेना है। अब गाइज़ बात करते हैं कि इसके बैकग्राउंड को कैसे चेंज कर पाएंगे वंडरशेयर में। तो सिंपली आपको अपनी वीडियो पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखता है ग्रीन स्क्रीन का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको ग्रीन स्क्रीन का ऑप्शन खुलकर आ जाता है। आपको यहाँ पेन टूल को एक बार क्लिक कर देना है और अपनी वीडियो में आने के बाद ग्रीन में किसी भी पोर्शन को सिलेक्ट कर देना है। तो गाइज़ यहाँ पर अब आप देख पाएंगे कि आपकी कुछ हद तक जो बैकग्राउंड है वो हट गया है। अब यहाँ पर आपको कुछ ये सफ़ेद सफ़ेद पोर्शन दिख रहा है यहाँ पर, यहाँ पर, इसको कैसे सही कर पाएंगे। चलिए दोस्तों अब आ जाते हैं यहाँ ग्रीन स्क्रीन की डीपली सेटिंग में।
यहाँ पर आपको ऑफसेट दिख रहा है, अब आपको ऑफसेट को एडजस्ट करना है अपनी वीडियो के हिसाब से कि यहाँ पर आपकी वीडियो को जो सफ़ेद पोर्शन है वो नहीं दिखना चाहिए। तो इतना दोस्तों आपको सेट कर लेना है। यहाँ पर आप इसको 28, 29 या फिर 30 भी कर सकते हैं। आप अपनी वीडियो के अकॉर्डिंग सेट करें, क्योंकि अपनी अपनी लाइटिंग अलग-अलग होती है और ऐसे में दोस्तों वो डिपेंड करता है कि कितनी लाइटिंग आपकी स्क्रीन पर बैकग्राउंड पर जा रही है, तो उसी हिसाब से वो बैकग्राउंड को रिमूव करती है। यहाँ पर आपको टॉलरेंस का एक ऑप्शन दिख रहा है, जैसे कि आप इसे कम करेंगे जो आपका ये सफ़ेद पोर्शन आपके हैंड के नीचे दिख रहा है वो दोस्तों आपको इसे सही देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सही करने के लिए आपको यहाँ इसे थोड़ा कम कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एज थिकनेस, यहाँ पर आप इसको बढ़ाना चाहते हैं तो थोड़ा सा आप इसे बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों ज़्यादा आपको नहीं बढ़ाना है, वरना आपका जो ये देख रहे हैं सफ़ेद पोर्शन है वो आ जाएगा। सिंपली आप इसको थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं। और यहाँ पर एज फेदर जो है आपको इससे नहीं खुजाना है दोस्तों, आपको इसको सिंपली रिसेट करना है। तो यहाँ पर आपको इतना काम करने के बाद अब आपको बैकग्राउंड के लिए अपनी कोई फ़ोटो या कोई वीडियो या जो भी आप लगाना चाहें उसको आपको इंपोर्ट करना है अपने वंडरशेयर में। तो चलिए गाइज़ अपने वंडरशेयर में अपनी फ़ोटो को इंपोर्ट करते हैं बैकग्राउंड में लगाने के लिए। यहाँ पर मैंने कुछ बैकग्राउंड दोस्तों सेट कर रखे हैं, मैं जो अपने वीडियो के पीछे बैकग्राउंड लगाता हूँ तो यहाँ पर मैंने ये इंपोर्ट कर दिया है और इसे जो है अपनी वीडियो के वीडियो के हिसाब से जो है खींच दिया है। अब ये मेरी पूरी वीडियो में सेट हो गया है। जैसे कि आप देख रहे हैं मेरी यहाँ से यहाँ तक वीडियो है, तो मैंने फ़ोटो को भी इतना ही बड़ा कर लिया है। अब आप बैकग्राउंड में फ़ोटो देख पाएंगे। अब फ़ोटो दोस्तों फुल स्क्रीन पर नहीं आ रहा है, तो सिंपली आपको फ़ोटो पर क्लिक करना है। ये मेरी फ़ोटो वाली लेयर है और आपको ध्यान रखना है कि आपकी जो वीडियो है उस लेयर के नीचे ही बैकग्राउंड लगाएं आप, तभी आपको बैकग्राउंड नीचे दिखाई देगा। अदरवाइज़ अगर आप इस फोटो के नीचे अपनी वीडियो ले जाते हैं तो आपकी फ़ोटो के नीचे आपका जो वीडियो है वो चला जाएगा। तो सिंपली आपको ध्यान रखना है कि आपको अपनी बैकग्राउंड फ़ोटो के ऊपर ही अपनी वीडियो को लगाना है। तो यहाँ पर आपको बैकग्राउंड फ़ोटो को सिलेक्ट करना है और क्रॉप पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर रेशियो में जाना है और रेशियो में आपको सिक्सटीन रेशियो नाइन कर देना है। अब ये आपका जो रेशियो है दोस्तों, मास्टर रेशियो जो आपको यूट्यूब की वीडियोस में या फिर आपको मोबाइल की स्क्रीन होती है, सिंपली आप उसको दोस्तों सेट कर पाएंगे। तो यहाँ पर आप जितने भी आप इस पोर्शन को लेना चाहें ऊपर को या नीचे या फिर जहाँ भी आप उसको क्लिक करने के बाद ओके जैसे ही करते हैं तो अब आपका जो बैकग्राउंड फ़ोटो है दोस्तों वो फुल स्क्रीन पर आपको थोड़ी देर बाद देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों अब मैं आपको एक बार प्ले कर कर दिखा देता हूँ। उससे पहले मैं आपको एक बार एंटर मारने की सजेशन देता हूँ, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों ये प्ले बैक स्मूथ नहीं चलने वाला है। तो थोड़ा सा दोस्तों यहाँ पर स्मूथ चलाने के लिए मैं एंटर मार देता हूँ।
तो गाइज़ यहाँ पर रेंडरिंग जो है वो कंप्लीट हो ही गई है और देखिए मैं आपको अब स्टार्टिंग से दिखा देता हूँ कि किस तरह से मेरी वीडियो का बैकग्राउंड चेंज हो गया है। और यहाँ पर दोस्तों बहुत अच्छे तरीके से आप यहाँ पर अपनी वीडियो एडिट कर पाएंगे वंडरशेयर में अपने यूट्यूब चैनल के लिए या फिर किसी भी आप पर्पज़ के लिए यहाँ पर अपनी वीडियो को एडिट कर पाएंगे। तो गाइज़ यहाँ पर आपको इसको कलर को कैसे चेंज करना है उस बात का आपको ध्यान रखना है। तो सबसे पहले अगर आप जिस भी लेयर के कलर चेंज करना चाहें, अगर आप बैकग्राउंड फोटो के या फिर अपनी वीडियो के कलर चेंज करना चाहें तो आपको सिंपली वीडियो पर एक बार क्लिक कर देना है। गाइस यहाँ पर आपको एक बात का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है कि कभी-कभी आपका वीडियो एडिट होते हुए आपका जो सॉफ्टवेयर है दोस्तों वो बग क्रिएट कर देता है और आपका जो एप्लीकेशन है वो एग्जिट हो जाता है। ऐसे में दोस्तों आपकी जो एडिटिंग है वो तो सारी की सारी हट जाएगी। तो यहाँ पर आपको अपनी एडिटिंग को बचाए रहने के लिए सबसे पहले फाइल पर क्लिक करना है और सेव प्रोजेक्ट पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको अपने प्रोजेक्ट का नाम लिख देना है। यहाँ पर आप जो भी नाम लिखना चाहें और उसके बाद आपको सिंपली सेव पर क्लिक कर देना है। तो गाइज़ यहाँ पर अगर आपकी वीडियो अगर आप हट भी जाती है या फिर कोई बग आने के बाद आपका सॉफ्टवेयर हट जाता है तो ऐसे में दोस्तों आप अपने प्रोजेक्ट को ओपन करेंगे तो आपकी यही प्रोजेक्ट ओपन हो जाएगा और यहाँ पर दोस्तों आपको दोबारा से वीडियो को एडिट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर आप जो भी चेंजेस करेंगे, फॉर एग्जाम्पल मैं एक बार इसको छोटा बड़ा कर कर दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आप सिंपली आपको फाइल पर क्लिक करना है और सेव पर क्लिक कर देना है। अब आपका जो प्रोजेक्ट अभी आपने सेव किया था उसी में ये चेंजेस जो है सेव हो जाएंगे। तो बस आपको एक बार अपने प्रोजेक्ट को सेव करना है और उसके बाद आपको कंट्रोल एस दबाते रहना है। कंट्रोल एस दबाते ही जो आपके चेंजेस हैं वो उसी वाले प्रोजेक्ट में सेव होते रहेंगे। तो गाइज़ आपको बीच-बीच में थोड़ी-थोड़ी एडिटिंग करने के बाद कंट्रोल एस प्रेस कर देना है, क्योंकि कभी-कभी दोस्तों आपका सॉफ्टवेयर जो है वो हट जाता है, एग्जिट हो जाता है और ऐसे में जो आप एडिटिंग कर रहे होते हैं वो सारी की सारी कट जाती है। गाइज़ यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हैं ये कुछ आपको लाइन दिख रही है, आप इसे बड़ा भी कर सकते हैं कुछ इस तरह से। अगर आपको सही से कुछ आउटपुट नहीं दिख रहा है तो आप इसे बड़ा कर सकते हैं या फिर आप इसे छोटा भी कर सकते हैं। छोटा दोस्तों आप इसलिए कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर अगर आपकी लेयर्स काफ़ी ज़्यादा हैं और आपको किसी लेयर्स को डिलीट मारना है या फिर किसी लेयर को ऐड करना है तो यहाँ पर आप इसे ऊपर नीचे करने के बाद अपनी लेयर को देख पाएंगे सारी लेयर्स को, और आप जो लेयर ऐड करना चाहते हैं वो ऐड भी कर सकते हैं। तो गाइज़ आपको अपनी वीडियो का कलर चेंज करने के लिए वीडियो पर डबल क्लिक करना है। यहाँ पर टोन आपको जो है वो मेन पार्ट होता है। यहाँ पर आपको ब्राइटनेस दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं, अगर आप थोड़ी ब्राइटनेस बढ़ाते हैं तो आपकी ब्राइटनेस बढ़ रही है। अगर आपकी वीडियो दोस्तों इतनी क्लियर नहीं है या इतनी साफ नहीं है तो आप अपनी ब्राइटनेस को आगे पीछे कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों कंट्रास्ट है, आप इसको जो है अपनी वीडियो को सेट कर सकते हैं, जितना भी आप कंट्रास्ट रखना चाहें आगे पीछे कर कर दोस्तों आप इसे सेट कर सकते हैं। कंट्रास्ट जो है दोस्तों आप बढ़ाएंगे तो आपकी जो वीडियो की क्वालिटी है वो निकल कर आएगी। जैसे कि आप देख रहे हैं अभी मेरा ज़ीरो है तो यहाँ पर आपकी वीडियो इतनी अच्छी नहीं दिख रही है, लेकिन जैसे ही मैं इसको बढ़ा देता हूँ तो यहाँ पर मेरी वीडियो जो है वो डार्क हो जाती है और क्लियर ही आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको ब्राइटनेस को थोड़ा सा कम करना है अगर आपकी लाइटिंग ठीक है, और यहाँ पर आपको कंट्रास्ट को बढ़ाना है। तो गाइज़ यहाँ पर आप एडवांस पर क्लिक करने के बाद एडवांस लेवल की जो है आप कलर चेंज कर पाएंगे। यहाँ पर जैसे कि आपको देख रहे हैं यहाँ पर ये पुराना वाला ऑप्शन खुल गया है, आप इससे भी आप इस ऑप्शन को खोल सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको कलर में चले जाना है। कलर में दोस्तों आपको इसे आगे पीछे कर कर देख लेना है, ब्राइटनेस जितनी रखनी है आपको, जितना कंट्रास्ट रखना है। यहाँ पर आपको लाइटिंग का एक ऑप्शन दिख जाता है। लाइटिंग में भी दोस्तों आपको हाईलाइट्स, ब्लैकनेस अगर आपको बढ़ानी है तो आप इसे थोड़ा सा कम करेंगे। यहाँ पर आपको वाइटनेस अगर आपको बढ़ानी है तो इसे आप बढ़ाएंगे। इस तरह से दोस्तों आप यहाँ पर इसमें एडिटिंग कर पाएंगे और एडिटिंग को सेव करने के लिए आपको सिंपली ओके पर क्लिक कर देना है। तो इतना करने के बाद आपकी जो वीडियो है वो दोस्तों सेव हो जाएगी, आपके जो कलर आपने सेलेक्ट किए हैं वो सेव हो जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन और दिख रहा है थ्री डी लट एल यू टी, यहाँ पर आपको एक बार इस पर क्लिक करना है और आपको मैं बता रहा हूँ बाय डिफ़ॉल्ट वॉकिंग डेड, अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों कुछ हद तक आपकी क्वालिटी इंप्रूव हो जाती है और ये बहुत अच्छा फिल्टर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। आप इसका सिंपल यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आपको अपनी वीडियो को आगे पीछे या फिर ब्राइटनेस को या फिर कंट्रास्ट को आगे पीछे करने की ज़रूरत नहीं है। आप एक बार वॉकिंग डेड को अप्लाई कर कर देख लीजिए कि आपका जो कलर हैं वो अच्छे हुए या नहीं। तो गाइज़ इतना करने के बाद अब आप देख पाएंगे अपनी वीडियो को। एक बार मैं एंटर मारकर अपनी वीडियो को स्मूथली प्लेबैक कर कर देख लेता हूँ। तो गाइज़ यहाँ पर मैं आपको एक बार प्ले कर कर दिखा देता हूँ क्या आपको देखने को मिल रहा है। क्या लगता है आपको कि आप वंडरशेयर में इतना सब कुछ कर सकते हैं? जी हाँ गाइज़, मैंने आपको दिखा दिया है। एडिट कर कर सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, बस थोड़े से स्टेप्स को आपको कंप्लीट करना है और इस तरह से आप वीडियो को एडिट कर पाएंगे बहुत अच्छे तरीके से। और यहाँ पर दोस्तों आपको मैंने पहले बता दिया है, यहाँ पर आप अपने ट्रांजिशन को भी लगा सकते हैं कुछ इस तरह से। तो गाइज़ यहाँ पर अगर आपकी दो वीडियो हैं और आप चाह रहे हैं कि आपकी दूसरी वीडियो जैसे ही निकल कर आए तो यहाँ पर आपकी ट्रांजिशन लगे यानी कुछ मूवमेंट हो, तो जैसे ही यहाँ पर मैं आपको मूवमेंट कर कर दिखा देता हूँ। मैंने आपको एक ट्रांजिशन अप्लाई कर कर दिखाया है कुछ इस तरह से। जैसे ही आप अपनी नेक्स्ट वीडियो को दिखाएंगे तो इस तरह से निकल कर आएगी। तो गाइज़ कुछ हद तक समझ गए होंगे आप कि इसकी एडिटिंग कितनी सिंपल है, कितनी आसान है और आप कितने अच्छे तरीके से वंडरशेयर में अपनी वीडियो को एडिट कर पाएंगे। गाइज़ यहाँ पर अगर आपको अपनी वीडियो को स्प्लिट करना है तो आप इससे भी कर सकते हैं, यानी कि आप अपनी वीडियो को काटना चाहते हैं तो यहाँ से, या फिर आप लास्ट में आने के बाद अपनी वीडियो को छोटा या बड़ा कर सकते हैं, ये आप पर डिपेंड करता है। तो गाइज़ यहाँ पर आपको मैंने इतना सब कुछ बता दिया है। अब तो गाइज़ यहाँ पर मैंने काफ़ी टॉपिक्स को अच्छे तरीके से समझा दिया है। कुछ टॉपिक्स और बचे हैं दोस्तों जिनको मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। अगर आप चाह रहे हैं कि आपकी वीडियो जो है दोस्तों चलते चलते कुछ आपका निकल कर आए फ़ोटो आपको जो है उसे समझाने के लिए या फिर आपको अपनी वीडियो को अट्रैक्टिव बनाने के लिए, तो यहाँ पर आपको इम्पोर्ट पर क्लिक करना है और जो फ़ोटो आप ऐड करना चाह रहे हैं आपको उस फ़ोटो पर दोस्तों यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए यहाँ पर दोस्तों मैंने कुछ फ़ोटो जो हैं वो डाउनलोड कर रखे हैं। तो इस तरह से दोस्तों अगर आप चाह रहे हैं कि यूट्यूब के बारे में कुछ समझाना चाह रहे हैं तो आपने यूट्यूब का फ़ोटो जो है वो इंपोर्ट कर लिया। अब आपको सिंपली उठाकर इसके ऊपर रख देना है।
अब गाइज़ यहाँ पर आपको एक बार क्लिक करना है। अब आपको इसको छोटा कर लेना है क्योंकि आप जो है इतना बड़ा कभी भी फ़ोटो अपने वीडियो में नहीं लाएंगे। जितना बड़ा भी फ़ोटो आप लाना चाहें आप उतना बड़ा कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको रख देना है लाकर। अब यहाँ पर दोस्तों आप सिंपली अगर प्ले करते हैं तो आपका जो ये फ़ोटो है बस सिंपली जो है यहाँ पर आ जाएगा। लेकिन अगर आप चाह रहे हैं कि ट्रांजिशन के साथ आए तो यहाँ ट्रांजिशन में आना है और यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर बहुत सारे ट्रांजिशन आपको देखने को मिल जाते हैं। मैंने आपको अप्लाई करना भी बता दिया है। तो यहाँ पर आप इस तरह से ट्रांजिशन को अप्लाई करने के लिए सिंपल ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे और यहाँ पर जैसे ही आप एक बार प्ले करते हैं तो आपका जो ये फ़ोटो है दोस्तों कुछ इस तरह से निकल कर आता है। तो यहाँ पर दोस्तों आप इस तरह से एडवांस लेवल की एडिटिंग कर पाएंगे। तो गाइस सिंपली बस इतना करने के बाद अब आपको अपने वीडियो को कैसे एक्सपोर्ट करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। अगर कोई चीज़ इसमें रह गई है तो मैं नई वीडियो दोस्तों बना दूंगा जिसमें मैं आपको क्लियर करके हर एक चीज़ बता दूंगा। अगर आपको कोई चीज़ सीखनी है तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके बताएँ कि क्या प्रॉब्लम आपको आ रही है, इसका सोल्यूशन दोस्तों मैं आपको बता दूंगा। इंस्टाग्राम का लिंक मैंने आपको दिया हुआ है, इस पर मुझे फॉलो कर लें। यहाँ पर आप मुझे डीएम कर सकते हैं, मैं आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन दोस्तों आपको दे दूँगा। तो यहाँ पर सिंपली दोस्तों अब आपको ऊपर एक्सपोर्ट का एक ऑप्शन दिख रहा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप एक्सपोर्ट पर क्लिक करते हैं यहाँ पर आपको फॉर्मेट का ऑप्शन दिखता है, यहाँ पर आपको एम पी फोर सिलेक्ट करना है हमेशा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ सेटिंग का एक ऑप्शन दिखता है, आपको सेटिंग पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको अपनी अगर एच डी क्वालिटी आपको यहाँ पर निकालनी है तो आपको सिंपली इसे बेस्ट पर रखना है। जैसे कि आप देख रहे हैं ये वाइट वाला पोर्शन बेस्ट पर होना चाहिए। यहाँ पर आपके जो बिट रेट्स हैं वो आप कितने भी कर सकते हैं, आठ हज़ार या फिर छः हज़ार। यहाँ पर यहाँ पे हमारे दस हज़ार बिट रेट हैं, काफ़ी अच्छी यहाँ पर हमारी क्वालिटी आने वाली है। दोस्तों यहाँ पर फ्रेम पर सेकंड एफ पी एस आपको पच्चीस रखने हैं या तीस रखने हैं। यहाँ पर आप पच्चीस से तीस रख सकते हैं, आपकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी आ जाएगी। और सिंपली आपको यहाँ इसे ओके करने के बाद एक्सपोर्ट पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपकी जो वीडियो है वो एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएगी। तो गाइज़ आपकी जो वीडियो है वो रेंडरिंग होना स्टार्ट हो गई है। अब यहाँ पर आपको व्हेन डन का एक ऑप्शन दिख रहा है। जब आपकी वीडियो एडिटिंग कंप्लीट हो जाएगी तो यहाँ पर आपको साउंड रिमाइंड का ऑप्शन दिखता है। अब जैसे ही सौ परसेंट हो जाएगी तो यहाँ पर एक साउंड आएगी कि आपकी जो रिकॉर्डिंग है वो कंप्लीट हो गई है। दूसरा आता है शटडाउन कंप्यूटर। फॉर एग्जाम्पल आपने कोई लंबी वीडियो एडिटिंग के लिए रखी है, जहाँ पर आप रात में एडिटिंग लगाकर सो सकते हैं, तो यहाँ पर आपको शट डाउन कंप्यूटर पर सिलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आपकी वीडियो एडिटिंग कंप्लीट हो जाएगी आपका जो शट कंप्यूटर है वो शट डाउन हो जाएगा। और तीसरा ऑप्शन आता है डू नथिंग। यहाँ पर कुछ भी नहीं होगा, बस सिंपली आपकी रेंडरिंग जो है वो हो जाएगी और ये आपका ऐसे ही खुला रहेगा। तो गाइज़ यहाँ पर आपकी वीडियो इस तरह से एक्सपोर्ट हो जाएगी। चलिए दोस्तों वेट करते हैं एक्सपोर्ट होने तक का और आपको एक बार प्ले कर कर दिखा देते हैं।
तो गाइज़ आपकी एडिटिंग कंप्लीट हो गई है। आप फाइंड टारगेट पर जैसे ही क्लिक करते हैं आपकी वीडियो यहाँ पर आ जाएगी। आप इस पर डबल क्लिक करने के बाद अपनी वीडियो को देख पाएंगे कि किस तरह से आपने अपनी वीडियो को एडिट किया है। तो गाइज़ यहाँ पर हमने बहुत अच्छे तरीके से अपनी वीडियो को एडिट कर लिया है। यहाँ पर हमने ट्रांजिशन लगाए हैं, अपने सोशल मीडिया साइट के लिंक दे दिए हैं। यहाँ पर दोस्तों हमने बैकग्राउंड को चेंज किया है, साथ ही साथ हमने यहाँ ट्रांजिशन अप्लाई किए हैं और यहाँ पर हमने कलर चेंज किया है। तो गाइज़ उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबाना मत भूलना, जिससे आप हमारा कोई भी लेटेस्ट अपडेट मिस ना कर दें। दोस्तों मिलते हैं आपसे एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, जब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।